पूरी ततपरता के साथ करोना को परास्त करनी के लगा हो हुआ है यह अब तक के सबसे बड़ी अभ्यान का हिस्सा हम इसे मान सकते हैं उत्रप्रदेश के अंदर पिछले चार-पांस दिनों के अंदर केसेच कुछ बढ़े हैं आज के दिन पर जो हमारे पास कुल केसेच हैं 308 हैं और इनमें 168 तबली की जमात से जुड़े हुए कोरोना पॉजिटिव के केसेच हैं प्रदेश के अंदर इसको हर अस्तर पर रोकने के लिए भारत सरकार की मदद से प्रभावी कदम उठाई जा रहे हैं जब कोरोना का पहला पॉजिटिव केस आया था तब उत्तर प्रदेश के अंदर एक भी लैब नहीं थी आज भारत सरकार के सयोग से उत्तर प्रदेश के अंदर दस टेस्टिंग लैब वर्तमान में सफलता पुरुवक कारे कर रही हैं कोविड नाइनटीन के खिलाब प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश कोविड केर फंड के अस्थापना की है इसमें मानिये जन प्रतनिधियों के साथ समाज के विविन तबकों का व्यापक समर्थन भी मिला है हम लोगों ने तै किया है कि कोविड केर फंड का अप्योग हम प्रदेश के अंदर टेस्टिंग फैसिलिटी को बढ़ाने में इसका अप्योग करेंगे कोविड लेवन वन लेवल टो लेवल थ्री के हॉस्पिटल की संख्या को बढ़ाने में इसका अप्योग करेंगे करोना के खिलाब जिन साहे कुप करोनों की आउस्चिकता है पी-पी, N95 मास्क, थ्री लियर मास्क, थर्मल एनलाइजर, इन सब के वेंटेलेटर्स, इन सब के मेनिफेक्चरिंग की प्रकरिया को भी और आगे बढ़ाने की कारवाई के साथ प्रदेश सरकार निरंतर कारे कर रही है भारत सरकार के सयोग से हम लोगों ने अब तक करोना टेस्टिंग के दस लैप्स प्रदेश के अंदर अस्थापित किये हैं हम लोगों ने तै किया है कि हम लोग प्रदेश के अंदर सभी मंदलिय मुख्याले के डिस्टिक हॉस्पिटल में करोना टेस्टिंग लाइप्स की स्थापना करेंगे और इसकी कारवाई को तेज़े के साथ आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों ने यहां पर प्रमुक्षचिव चिकिस्सा सिक्सा को उनकी नित्रित्व में एक कमेटी का गठन करते विए इस प्रक्रिया को तेज़े के साथ आगे बढ़ाया है प्रदेश के अंदर हमारे पास 24 गौवर्मेंट मेडिकल कॉलेजेज है दस में पहले से ही हमारे पास टेस्टिंग लैप्स है इनके अप्ग्रेडेशन की कारवाई करने के लिए भी निर्देश दिये गए हैं और साथी साथ 14 मेडिकल कॉलेजेज ऐसे हैं जहां पर अब तक COVID-19 की टेस्टिंग की कोई भी फैसलिटी नहीं है इन 14 Medical Colleges में भी COVID-19 Testing Facility स्थापित करने के लिए Labs स्थापित करने की प्रक्रिया को हम लोगों ने आगे वढ़ाने की ले निर्देश दिये हैं प्रदेश के सभी जन्पदों में 75 के 75 जन्पदों में COVID-19 की जाच के लिए Collection Center स्थापित हो सके इसको भी हम लोगों ने इस कारेकवाई को आगे वढ़ाने की कारवाई की है यानि कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश के अंदर 6 कमिस्टनरी मुख्याले ऐसे हैं जहां पर कोई Government Medical Colleges नहीं है वहाँ पर हम लोग प्रदेश सरकार की ओर से सभी 6 के 6 जनपदों में करने जा रहे हैं जिसमें देविपाटन मंडल में, गोंडा में, मिरजापूर मंडल में, मिरजापूर के अंदर, बरेली मंडल में, बरेली के अंदर इसे प्रकार से मुरादाबाद मंडल में, मुरादाबाद में, वारानसी मंडल में, बियेचू में एक लैब है, लेकिन एक लैब वहां के हॉस्पिटल में भी बनाने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों ने कारवाई प्रारम की है, एक वारानसी में और एक अलीगड में ये च्छे मंदली ये मुख्यालियों में सेस हमारे दस मेडिकल कॉलेजेज में जो ये फैसिलिटी पहले से मौजूद है इसको अपग्रेड करने की कारवाई के भी निर्देश दिये गए हैं लेवल थ्री की लैप्स वहाँ पे बनेंगी किसी भी प्रकार के वा पर कारे करने के लिए कारयोजना बना दी गई है और तीसरे चरण में जो हमारी कारवाई साथ साथ प्रारम होई है कि जो चौदा मेडिकल कॉलेजेज हैं अलग-अलग जन्पदों में बनाए गए हैं जो फंक्सन में हैं इन सब में भी करोना टेस्टिंग की हम लोग लैप को ने प्रारम की है इसके इलाबा सभी जन्पदों में और एक जन्पद में हम लोग कलेक्शन सेंटर बना करके इस प्रक्रिया को क्योंकि वहाँ पर जो भी एपरिटस खरीदने होंगे जो भी एक्क्यूपमेंट खरीदने होंगे इन सब को हम लोग ने अभी से एक कमिटी गठित करते वे इस प्रक्रिया को तेजी के साथ आगे बढ़ाने के लिए इस कारवाई को आगे बढ़ाने के लिए निर्देश दे दिये गए हैं हमें विश्वास है क्या दरने प्रधान मंत्री जी का इससी नित्रत्व है भारत को इस वैस्विक महामारी से पूरी तरह प्र लॉकडाउन के इस अनुसासन को स्वेकार करें और सरकार के इस कदम में कदम से कदम मिला करके आगे बढ़ेंगे तो सरकार किसी भी प्रकार की कोई कोताई नहीं छोड़ेगी जिससे किसी भी ब्यक्ति को कोई परेसानी हो। हमने आज भी इस फ़स्ट निर्देश दिये हैं मैंने अप्तरप्रदेश के अपनी टीम 11 को इस बात के लिए पूरा निर्देश दिये हैं एक कहीं भी भोजन का संकट ना निपाए दूसरा किसी भी प्रकार की उपचार में कहीं कोई स्थिलता नहो इस पर भी युद्धतर पर कारे प्रारम हो यह कारवाई पुरिपरदेश के अंदर मुझे विश्वास है कि हम 23 करोड जन्ता को करोना से बचाने के लिए आदिने प्रधान मंत्री जी के नित्रतों में जो अभ्यान प्रारम हुआ है निष्टिती उत्तरप्रदेश में इसको सफलता प्राप्त और नॉटिफिकेशन बेल आन कीजिए धन्यवार